जय हिंद प्यारे साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं आरआरबी 2023 की न्यू वैकेंसी के बारे में। तो आप सभी को बता दें कि यहाँ पे आईबीपीएस की तरफ से ग्रामीण बैंक के लिए आठ पदों पर भर्ती निकाली गई है और आप सभी को बता दें कि बम्पर वैकेंसी यहाँ पे आप सभी के लिए हो रही है और बहुत ही अच्छी और ग्रेट अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए है, क्योंकि इस भर्ती में सारी चीजें ऑन टाइम हो जाती हैं और ऑल ओवर इंडिया से कोई भी male and female candidate apply कर सकता है। केवल आपको रिटन एग्जामिनेशन यहाँ पे क्वालिफाई करना है। बैंक का नाम सुनते ही सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम होती है वो होती है इंग्लिश को लेके कि इंग्लिश आएगी तो क्या करेंगे। यहाँ पे इसका भी सॉल्यूशन है, क्योंकि यहाँ पे आप हिंदी भी चूज कर सकते हैं। अगर आपको इंग्लिश में कोई समस्या है तो आप इंग्लिश को छोड़ के हिंदी का पेपर भी दे सकते हैं, वो ऑप्शन भी आपके पास रह, रहता है। तो one of the best job आप सभी के लिए रह सकते हैं, क्योंकि अगले छह से सात महीने में आपको ये नौकरी कंफर्म हो जाएगी कि मिलने वाली है या नहीं। अगर आपने डेडिकेशन के साथ तैयारी कर ली तो अगले छह से सात महीने में नौकरी पक्की। तो पूरी जानकारी आप सभी को यहाँ पे देंगे, क्योंकि पोस्ट भी आपकी काफी अच्छी खासी है और पूरी इंफॉर्मेशन आप सभी को इस वीडियो में मिल जाएगी कि क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, सिलेबस क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। तो पूरी वीडियो को आप लास्ट तक ध्यान से जरूर देखें। अगर आपकी उम्र 18 से 30 साल के बीच में है तो आपको ये वैकेंसी के लिए अप्लाई जरूर करना चाहिए। तो पूरी इंफॉर्मेशन अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि फ्यूचर में अगर कोई भी जॉब अपडेट आए तो आप सभी को सबसे पहले इसके नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और आगे बढ़ते हैं और आप सभी को पूरी इंफॉर्मेशन देते हैं। तो देखिए, इसका जो नोटिफिकेशन है वो ऑफिशियली इसका जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे रिलीज हो चुका है। सबसे पहले और सबसे जरूरी जो चीज आती है वो आती है एज, क्योंकि अगर इसके लिए अगर हमारी एज क्राइटेरिया ही नहीं है किसी वैकेंसी के लिए तो फिर उसके बारे में देखना बेकार है। तो यहाँ पे सबसे पहले एज देख सकते हैं, तो उम्र की जो गणना की जाएगी वो फर्स्ट जून 2023 से की जाएगी और आज से ही इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। अब अगर यहाँ पे मैं बात करूं तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करूंगा यहाँ पे फॉर ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज की वैकेंसी का, क्योंकि इसके लिए सबसे ज्यादा कैंडिडेट अप्लाई करते हैं और यहाँ पे सबसे ज्यादा वैकेंसी भी इसी की होती है। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपकी जो उम्र सीमा होनी चाहिए मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 28 साल होनी चाहिए जनरल कैटेगरी में। अगर आप ओबीसी हैं तो हर एक पोस्ट के लिए तीन साल की छूट मिलेगी। अगर आप एससी या एसटी हैं तो पांच साल की आपको हर एक पोस्ट के लिए छूट मिलेगी। तो इसके अकॉर्डिंग अपना एज क्राइटेरिया कंफर्म कर सकते हैं। ये जो आपको एज क्राइटेरिया दे रखा है ये आपका जनरल कैटेगरी का हो जाएगा, यानी कि जो आपका जन्म होना चाहिए 2 जून उन्नीस सौ पचानवे से लेके 1 जून 2005 के बीच में जनरल कैटेगरी में हुआ है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बाकी का अगर आप जाते हैं फॉर ऑफिस स्केल वन के लिए, यानी कि असिस्टेंट मैनेजर के लिए, तो आपकी उम्र सीमा 28 से बढ़कर 30 हो जाती है, यानी 18 साल से लेकर 30 साल तक सभी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे स्केल टू की वैकेंसी है जिसमें 21 से 32 साल, और इसके अलावा आपकी ऑफिसर स्केल थ्री जो कि सीनियर मैनेजर की है जिसमें आपकी 21 से 40 साल उम्र सीमा होनी चाहिए। तो अधिकतर जो कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे वो मैं सजेस्ट करूंगा ऑफिस असिस्टेंट वाली पोस्ट के लिए आप जाइए, क्योंकि हमारी ऑडियंस का मैक्सिमम मुझे पता है, तो उसके अकॉर्डिंग आपके लिए बेस्ट ऑप्शन ये रहेगा।
आगे बढ़ते हैं और आगे इससे रिलेटेड आपको क्वालिफिकेशन वगैरह भी क्लियर कर देते हैं। कि यहाँ पे आप सभी को दे रखा है एजुकेशन क्वालिफिकेशन का, इसका क्वालिफिकेशन आपको इसके लिए क्या चाहिए, एक्सपीरियंस क्या चाहिए, वो भी यहाँ पे देख सकते हैं। अब जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि आप ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज की जो वैकेंसी है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे अच्छी बात यह है कि कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, कोई भी आपको पोस्ट क्वालिफिकेशन नहीं होनी चाहिए। सिंपल अगर आपने, जैसे कि अगर आपने बीए कर रखा है या फिर बीकॉम कर रखा है या फिर बीएससी कर रखा है, कुछ भी आपके पास कोई भी डिग्री है, किसी भी स्ट्रीम में डिग्री है, बीबीए कर रखा है, कुछ भी आपने कर रखा हो तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं और आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप सभी को बता दें कि यहाँ पे देखिए मैं नोटिफिकेशन भी आपको दिखा देता हूँ, नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। टोटल यहाँ पे 43 जो आपकी बैंक होती है, यानी कि आपकी जो ग्रामीण बैंक होती है, टोटल 43 बैंक में आपकी वैकेंसी निकाली गई है। तो ये पूरा नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। जो भी जरूरी चीजें हैं उनको मैंने वहां पे ऐड कर लिया ताकि मैं आपको शॉर्ट तरीके से यहाँ पे दिखा पाऊं। तो 43 बैंकों में अलग-अलग पूरे भारत के लिए वैकेंसी निकाली गई है, तो आप इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे बात आती है, एक मेन चीज होती है कि आपकी प्रोफिशिएंसी इन लोकल लैंग्वेज, यानी कि आपको लोकल लैंग्वेज की नॉलेज होनी चाहिए। मान के चलिए अगर आप यूपी में अप्लाई करते हैं तो देखिए ग्रामीण बैंक है, यानी कि वहां पे गांव के लोग सबसे ज्यादा इंटरेक्ट आपसे होंगे। तो ग्रामीण बैंक में आपको यहाँ पे उसकी लोकल भाषा, यानी कि अगर यूपी से अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो यूपी के लिए अप्लाई करने के लिए आपको हिंदी की नॉलेज होनी चाहिए। इसके लिए बाकायदा पूरे नोटिफिकेशन में क्लियर मेंशन किया हुआ है कि कहाँ के लिए अगर अप्लाई कर रहे हैं तो कौन सी भाषा की नॉलेज होनी चाहिए, तो उसे आप चेकआउट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको लोकल लैंग्वेज होनी चाहिए। साथ ही में यहाँ पे डिजायरेबल यहाँ पे मांगा गया है कि आपको कंप्यूटर की थोड़ी बहुत बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, इसके लिए कोई सर्टिफिकेट वगैरह की जरूरत नहीं है। तो नॉर्मली अगर आपके पास स्नातक डिग्री है, ग्रेजुएशन डिग्री है, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं और फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बाकी का देखिए स्केल वन के लिए अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे फिर आपका इंटरव्यू भी होता है। हालांकि बैचलर डिग्री चाहिए तो यहाँ पे बैचलर डिग्री जो होती है वो प्रेफरेंस दी जाती है कि कौन-कौन से कैंडिडेट को दी जाएगी। तो यहाँ पे आपके पास कुछ स्पेशल कैटेगरी दी गई है कि इन कैटेगरी में आपके पास ये डिग्री होनी चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी का आपका ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज के लिए कोई भी ऐसी कंडीशन नहीं रखी गई। इसके अलावा यहाँ पे सबसे जरूरी चीज आती है कि सिलेक्शन प्रोसेस। आप सभी को बता दें कि ऑफिस असिस्टेंट के लिए कोई इंटरव्यू नहीं होगा और कोई फिजिकल वगैरह कुछ होता नहीं है। सिंपल यहाँ पे दो एग्जामिनेशन होते हैं, प्री एंड मेंस। और प्री और मेंस में भी आपको दिक्कत नहीं है क्योंकि यहाँ पे आप सभी को मैं पूरा सिलेबस क्लियर कर देता हूँ। इसी के बेसिस पे आपकी मेरिट बनती है। पहला पेपर केवल क्वालिफाइंग नेचर का होता है और जब आप पहले पेपर को क्वालिफाई कर लेते हैं, मेंस देते हैं, तो मेंस आपकी मेरिट बनाता है, यानी कि जो फाइनल सिलेक्शन होता है वो फाइनल जो आपका मेंस एग्जामिनेशन होता है उसी के बेसिस पे होता है। पहला पेपर केवल आपको शॉर्ट लिस्टेड करता है मेंस एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे जो आपको पहला देख सकते हैं ऑनलाइन एग्जामिनेशन स्ट्रक्चर आप सभी को दिया हुआ है। तो जो प्रीलिम्स आपका एग्जामिनेशन होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप ही आपका पेपर होता है, जिसमें आप देखेंगे कि यहाँ पे आपका जो पेपर होता है फॉर ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज, पहला जो पेपर है वो है रीजनिंग और दूसरा पेपर है न्यूमेरिकल एबिलिटी, यानी कि दो सब्जेक्ट है सॉरी। तो दोनों सब्जेक्ट आप देख सकते हैं हिंदी इंग्लिश दोनों में आपका ये पेपर होगा, जिसके 40-40 क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिए जाएंगे, यानी 80 क्वेश्चन रहेंगे, हर एक के लिए आपको एक एक नंबर मिलेगा, यानी कि 80 क्वेश्चन का पेपर 80 यहाँ पे 80 मार्क्स का रहेगा। इसके लिए जो आपको टाइम दिया जाएगा वो दिया जाएगा 45 मिनट, 45 मिनट में 80 क्वेश्चन का आंसर आप करना है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पूरा टाइम मैनेजमेंट का खेल है, कोई भी आपका अलग से ऐसा सब्जेक्ट नहीं है जिससे आप क्वालिफाई ना कर पाए। रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी, इसके अलावा और अदर कोई सब्जेक्ट नहीं है। इसके अलावा अगर आप जैसे ऑफिसर स्केल वन के लिए अप्लाई करते हैं तो ऑफिसर वन जो स्केल वन रहेगा इसके लिए भी आपका सेम क्राइटेरिया रखा गया है कि रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 40-40 क्वेश्चन यानी 80 क्वेश्चन 80 मार्क्स, और ये भी आपको 45 मिनट का समय इसके लिए दिया जाता है। तो यहाँ पे आप सभी को बता दिया गया है कि यहाँ पे जो आपके होंगे have to qualify in both the test by securing minimum cut off marks adequate number the candidate in each category depending upon requirement will be shortlisted for the online main examination. तो आप सभी को बता देंगे यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि दोनों टेस्ट को आपको क्वालिफाई करना होगा। साथ ही में ये चीज भी आपको क्लियर कर दी गई है कि जो आपकी कट ऑफ मार्क्स हो गए उसी के बेसिस पे आप मेंस एग्जाम के लिए क्वालिफाई करोगे। अब चलते हैं मेंस एग्जामिनेशन की तरफ। तो मेंस यहाँ पे देख सकते हैं ये पेपर भी आपका पूरा ऑब्जेक्टिव रहेगा और यहाँ पे ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज का आप सिलेबस देख सकते हैं। टोटल यहाँ पे पांच सब्जेक्ट आपके रहते हैं, reasoning, computer knowledge, general awareness और फिर नंबर फोर पे आप देखेंगे ए और बी, यानी कि या तो आप चाहें तो इंग्लिश लैंग्वेज दे सकते हैं या हिंदी लैंग्वेज चूज कर सकते हैं। दोनों में से आपके पास चॉइस है कि आप चाहें तो कोई भी पेपर दे सकते हैं। अगर आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम है तो हिंदी दो, हिंदी में प्रॉब्लम है तो इंग्लिश में दो। ये उन सभी बच्चों की प्रॉब्लम खत्म है जिन्हें इंग्लिश में डर लगता है। बाकी का नंबर फाइव पे बात आती है न्यूमेरिकल एबिलिटी। हर एक सेक्शन में आपको 40-40 क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, तो पांच सेक्शन में 200 क्वेश्चन आपके हो जाते हैं। 200 नंबर का आपका पेपर होता है जो कि आपको दो घंटे में कंप्लीट करना होता है। इसके अलावा सेम आपका अगर ऑफिसर स्केल वन के लिए आप जाते हैं तो सेम इसका प्रोसेस भी इसी तरीके का दिया गया है। जैसा कि मैंने आपको डिफरेंस बताया कि यहाँ पे ऑफिस असिस्टेंट में आपका इंटरव्यू नहीं होता है, ठीक है, इंटरव्यू नहीं होगा। लेकिन अगर आप स्केल वन के लिए जाएंगे तो आपको यहाँ पे इंटरव्यू देना होगा जो कि हंड्रेड मार्क्स का आपका होता है। बाकी का यहाँ पे आपको क्लियर दिया गया है कि फोर ए और फोर बी जो आपका सब्जेक्ट है हिंदी और इंग्लिश, इसमें से आप एक कोई भी सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं और पेपर दे सकते हैं। तो देखिए बेस्ट चीज है कि यहाँ पे इंग्लिश का तो डर बिल्कुल है ही नहीं। आगे देखेंगे मुद्रा के इसके लिए अप्लाई करने के लिए कितनी मुद्रा आपको देनी होगी। तो यहाँ पे देखेंगे नंबर सी, तो यहाँ पे एप्लीकेशन फीस इंटीमेशन चार्जेस आपको बताए गए हैं। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका जो फॉर्म अप्लाई रहेगा वो एप्लीकेशन फीस इंटीमेशन चार्जेस जो आपके रहेंगे एक जून से लेके 21 जून 2023 तक दे सकते हैं, क्योंकि 21 जून आपकी लास्ट डेट है, तो इससे पहले ही आप सभी को इसके लिए अप्लाई कर देना है। साथ ही में आज से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे देख लेते हैं, जैसे कि अगर आप यहाँ पे अप्लाई करते हैं ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज की पोस्ट के लिए, तो यहाँ पे अगर आप S C, S T, P W D या एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं तो आपको एक सौ पचहत्तर रुपए फीस देनी होती है। साथ ही में अगर आप अदर किसी कैटेगरी से बिलोंग करेंगे तो आठ सौ पचास रुपए यहाँ पे एप्लीकेशन फीस देनी होगी। सेम इसी तरीके से अगर आप officer scale one, scale two, scale third के लिए अप्लाई करेंगे तो इसके लिए भी आपकी जो फीस रहेगी वो सेम यहाँ पे फीस रहेगी, केवल यहाँ पे एक्स सर्विसमैन को छूट नहीं दी गई है, ठीक है। बाकी का यहाँ पे ऑफिस वाले में, ऑफिस असिस्टेंट में एक्स सर्विसमैन के लिए भी छूट रखी गई है। अगर स्केल वन, टू एंड थ्री के लिए कोई भी एक्स सर्विसमैन अप्लाई करेगा तो उसे भी आठ सौ पचास रुपए यहाँ पे फीस पे करनी पड़ेगी। तो पूरी इंफॉर्मेशन इसमें मैंने आपको दे दी है कि कब से लेके कब तक अप्लाई कर सकते हैं, क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया क्या है, एज क्राइटेरिया क्या है, सिलेबस क्या है, पूरी चीजें क्लियर हो गई। इसके अलावा एक और चीज आपकी बची है वो भी देख लेते हैं कि यहाँ पे जो आपका एग्जामिनेशन होता है उसमें आपका नेगेटिव मार्किंग यानी पेनल्टी मार्क्स भी रहता है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पे आप सभी को हर एक गलत उत्तर के लिए जीरो दशमलव दो पांच नंबर काट लिए जाते हैं कि यानी वन बाय फोर की जो आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी वो यहाँ पे रखी गई है। तो इसे ध्यान में रखते हुए आपको पेपर देना है। प्री मेंस दोनों एग्जामिनेशन में आपकी पेनल्टी के तौर पे one by four negative marking रखी जाएगी। उम्मीद कर रहा हूं पूरी चीजें आप सभी को क्लियर हो गई होंगी। ऑफिस असिस्टेंट की जॉब है, यानी कि आप इसे अपनी सरल भाषा में क्लर्क की पोस्ट कह सकते हैं। जो आप जाते हैं ग्रामीण बैंक, जैसे कि आर्यव्रत बैंक आपने देखी होगी, उसमें जो ऑफिस असिस्टेंट होते हैं, क्लर्क का जो काम करते हैं, वही पोस्ट है। इसमें आपकी scale one, scale two, scale third तक की वैकेंसी निकाली गई है। तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि आपको इसके लिए अप्लाई जरूर करना चाहिए। नंबर ऑफ वैकेंसी काफी अच्छी है, तो आप जरूर से इसमें ट्राई करें, क्योंकि इंग्लिश का जो डर रहता है उसका भी कोई टेंशन है नहीं, क्योंकि इंग्लिश के लिए हिंदी आपका सब्स्टिट्यूट वहां पे दिया गया है। उम्मीद करता हूं कि पूरी जानकारी आप सभी को क्लियर हो गई होगी। आगे भी फ्यूचर में अगर आप ऐसी जॉब अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। साथ ही में आप हमारे Telegram Channel से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।